प्राण प्रतिष्था वाले दिन पूरे भारत में लोगों से अपने घरों में दीप जलाने की अपील की थी लेकिन अयोध्या का ये लता मंगिसकर चौक है आज ही देखिए दो तीन दिन अभी बाकी है प्राण प्रतिष्था में लेकिन उससे पहले ही लोगों ने यहाँ प पर बना दिया है यहाँ पर भक्तों ने जो दूर दरा से आए हैं उन्होंने जैश्री राम लिख दिया है और एक तरह से कहें तो दीपा वली शुरू हो गई है अभी से ही तीन दिन पहले से ही यह सारी चीजें शुरू हो गई है यानि जो महौल है आप समझ सकते हैं यहां में से एक तस्वीर यह भी है कि देखे आज ही दीपा वली जो दीप जलाने की जो आस्था का जो बात जो प्रधानवंतरी मोदी ने कही थी उसको ले करके लिख दिया गया है कहां से आई है आप हैदराबाद से आई हैं आप अच्छा और कौन-कौन आया आपके साथ मेरे ह सबस्क्राइब अबरतार 1-2-3 टकार शांटरी मोदी जी ने तो कहा था कि घर में जला एगा आप लोग improving psqam Hall बोगывает जला डियों खरलें आप प्रदाव मों देक고 तो देखेंगे ऐसे ही तरकी करेंगे ऐसे तरकी होगी या तो आप देख रहें किस तरह से किस तरह से पूरा जैस्री राम लिखने के बाद पूरी तरह से यहां पर राम मैं पूरी आयोध्या हो चुकी है आप कहां से आईया मैडम मंवास नवाब गजी ओन वाले यह अब दनवाब गण से यह किसलिए यह आईया आप लोग लिए दिव जलाएं हैंब भी जलाएं अप्ट लोग सब लोग मिलके चलाए और आपके साथ बच्चे पिसलिए लिए बच्ची है यहां पर घुमने हैं देखे माबाप के साथ बच्चे भी आये हुए हैं अजय क्या नाम है आपका बेटा ओमनी को सौधन अच्छा कहां से आई हैं आप नवाप गंज से नवाप गंज से कैसा लग रहा है अध्या करके पहली बार आई हैं नहीं बहुत बार आचुके सब्सक्राइब करवाया है उन लोग एकदम राम जी और लक्षमाट जी के रूप में यहां लोग को भेजा गया है राम जी के रूप में अच्छा अब नई आयोध्या पहले आप आई थी अब नई आयोध्या को लेकर करके ममी पापा क्या कह रहे हैं बहुत डेवलिमेंट पहले इतना नहीं तो आप योगी जी और मोदी जी जितना करवाद ही इतना कोई नहीं करवा सकता उन लोग बहुत अच्छे है बहुत डेवलिमेंट हो गया बहुत चीज हो और अच्छा लिग राम लिगने चाहिए अंसरों से तो योगी मोदी को लेकर कि यी बच्ची और उन्हें तो बगवान राम ने भेजा है ये काम करने के लिए आप देखिए आप भी आपके परिवार से ही हैं अच्छा आपकी वच्ची है यह इसे आपकी नगरी हम लोगों को बहुत अच्छी लग रही है काफी अच्छा लग रहा है काफी प्रोग्रेस हुआ हम लोग योगी मोधी के अभारी है अपी अच्छा लग रहा हुआ उन्हें इतना बढ़ा तीर दाम पर रहा है अच्छा यह यह दीपों को लेकर के दिली से एक भाई साफ आए है और मैं चाहूंगा कुछ अच्छा आप आप आएं दिली से अच्छा क्या लेकर के आए हैं यह खास मैं 3 जन्वरी सी अयोध्या में हूं और आए हम लोगों के एक पहल करने की सोची विल पिदा मनेाजाज्यस हैं,'姦 अच्छ आए हे से आए है मन बाद..ी चेशन हुआ है हम लोगों ने अयॉध्या की मिट्टी के दीपग बनवाए है अगर आप देखे इसमें प्रोड़क्ट में इस हैंपर में जो भी है वो कमप्रीट्टनी मेड इन इंडिया अगर आप देखे तो ये के हमपर है जैसे मोदी जी ने बोला है पाँचपाच दीपक जलाने को तो हमने डिजाइनर दीपक जो की यहां के कुमहारों के द्वारा बनाए गए हैं डिजाइनर तो आप आर्ट देख सकते हैं आज की रेट में वो ट्रेडिशनल चौक हमको देखने को नहीं मिलता है लेकिन यहां के लोगों ने अब भी उस ट्रेडिशन को जिंदा रखा हुआ है आप यहां देख सकते हैं आज भी उन्होंने इतने सुंदर दीपक बना है दे देख सकते हैं क्या गफ्याइद कर सकते हैं हमने यह सिर्फ एक पहल की है ताकि जो लोग सिर्फ मंदिर में कमर्शियल बड़े-बड़े होटलों को देख रहे हैं वो कहीना कहीं जो लोकल लोग है जो बिल्कुल जिनके मंदिर की वज़े से दुकाने गई हैं धर गए हैं अगर आयोध्या में कुछ ना कुछ हो रहा है अतनी बड़ी हो रही है तो आयध्या के लोग उसके साथ बड़े होने चाहिए तो यह देखिए दीपावली का बकाईदा प्रोडक्ट भी आ चुका है जो घर में अपने वाइस तारीक की जो दीपावली मनाई जाने की जो बात गई जा रही थी उसको लेकर के जो प्रोडक्ट जिसका इंतजार लोगों को था वो प्रोडक्ट भी आ चुका है और वो भी आयोध्या की मिट्टी से बने हुए दीपाव और यहां के ग्रह उद्योग में बनाया गया दीपाव को में डालने के लिए तेल भी है जामरा परसंद पुरकान के साथ पुल्दीप दिवेदी वन इंडिया हिंदी